Hello friends, मैं गौरव और 14 अगस्त 1947 ये वो ऐतिहासिक दिन था जिस दिन India Pakistan का बंटवारा हुआ। लेकिन उस दिन एक और दुखद घटना हुई जिसके बारे में ज्यादा लोग बात नहीं करते, Punjab का बंटवारा। वो Punjab जो 1947 में तो ऐसा दिखता था, पर आज ये कुछ ऐसा दिखता है। यानी आज की तारीख में ये Indian Punjab Pakistani Punjab से 3 गुना छोटा है। और इसीलिए भाई लोग आज का वीडियो थोड़ा हटके है, क्योंकि आज होगा एक बैटल, एक मुकाबला between Indian Punjab and Pakistani Punjab. कौन सा Punjab ज्यादा एडवांस्ड है एंड लास्टली कौन सा Punjab रहने के लिए सबसे बाप है। तो चलो शुरू करते हैं मुकाबला और देखते हैं इस मैच को कौन जीतता है in our today's video titled Indian Punjab versus Pakistani Punjab. So अब इस बैटल का फर्स्ट राउंड है लाइफस्टाइल, यानी बेसिकली कौन से देश का Punjab किसी भी इंसान के रहने के लिए अच्छा है, ज्यादा प्रेफरेबल है। सो एक इंसान के अच्छे स्टेट में रह पाने के लिए 4 मेजर फैक्टर्स इन्फ्लुएंशियल होते हैं। Factor number 1, human development index, जिसे HDI कहते हैं। Now HDI basically एक स्टैटिस्टिकल डेटा है जिसके बेसिस पर कंट्रीज और स्टेट्स को डिफरेंट टायर्स में क्लासिफाई किया जाता है। और ये HDI बना है 3 एलिमेंट से। पहला है वहां का एजुकेशन, दूसरा है वहां का पर कैपिटा इनकम यानी कि इंडिविजुअल सिटीजन का एवरेज इनकम, और तीसरा है लाइफ एक्सपेक्टेंसी यानी ऑन एन एवरेज वहां के सिटीजन्स कितने साल की जिंदगी जी रहे हैं। अब HDI wise Indian Punjab का स्कोर है 0.700 से 0.799 एंड Pakistani Punjab का स्कोर है 0.732। Now this is interesting, I know दोनों का पॉइंट काफी 19-20 है, लेकिन अगर हम एरिया वाइज देखें ना तो Indian Punjab का एरिया अराउंड 50,000 स्क्वायर किलोमीटर्स और वहां का population है around 2 crore. The other hand Pakistani Punjab का area around 2 lakh square kilometres and वहां का population है around 9 crore. So now a larger area and higher population means higher resources, right? And also its allocation. लेकिन इन पैरामीटर्स में दोनों भी स्टेट्स में इतना स्टॉन्च कॉन्ट्रास्ट होने के बावजूद इन दोनों का HDI almost बराबर है। लेकिन हमारा Punjab आज शायद इतना ही आगे हो जाता अगर इंडियंस के पास एम्प्लॉयमेंट की कमी ना होती, क्योंकि 2016 के 43.4% से आज 2021 में एम्प्लॉयमेंट रेट घटकर 36.86% हो चुका है। साथ ही Indian Punjab तो India के टॉप 10 स्टार्टअप स्टेट के लिस्ट में भी नहीं आता, जिसे बूस्ट करने के लिए इंडियन government ने स्टार्टअप India Punjab यात्रा के तहत स्टार्टअप्स को इंसेंटिव देना स्टार्ट किया है, और ये इसीलिए ताकि सोसाइटी की नॉलेज, वेल्थ और एम्प्लॉयमेंट को बढ़ावा मिले। पर Indian Punjab के जीतने की एक और एक वजह है, HDI parameter number 1, education. Because Pakistani Punjab में स्टूडेंट्स को गलत एजुकेशन मिल रहा है। फॉर एग्जाम्पल के लिए उनकी हिस्ट्री में कई सारी चीजें कंप्लीटली झूठ है, गलत होती है, मिसरिप्रेजेंटेड होती है। जैसे कि रॉन्ग फैक्ट नंबर 1, Pakistan के टेक्स्ट बुक के अकॉर्डिंग Pakistan 711 AD में सिंध कॉन्क्वेस्ट के बाद से एग्जिस्ट करता था। नाउ पूरी दुनिया ये जानती है कि Pakistan कब पैदा हुआ था।
Wrong fact number 2, 1965 Indo Pakistan war में India के हारने और टेरिटरीज लूज करने के बाद India यूएन के पास जाकर सीज फायर के लिए रोने लगी और फिर जाके Pakistan ने दरिया दिली दिखाते हुए इंडियन टेरिटरीज को वापस किया। Wrong fact number 3, during Pakistan Pakistani Muslims non Muslims की हेल्प कर रहे थे और इंडियन हिंदूज मुस्लिम्स पर सिर्फ एट्रोसिटीज क्रिएट कर रहे थे, जबकि दोनों तरफ से वॉयलेंस इक्वल था, if not Pakistan की तरफ से ज्यादा। Wrong fact number 4, 13th century में Pakistan सिर्फ नॉर्दर्न India और bengal तक फैला था, लेकिन बाय 16th century Pakistan ने पूरे India को ही कॉन्कर कर लिया। हर कोई जानता है ऐसा कभी हुआ नहीं। So anyway, coming back to our comparison, अब एक स्टेट में एक डिसेंट लाइफ बिताने के लिए दूसरी जो सबसे जरूरी चीज है ना, वो है हमारा infrastructure, which is our factor number 2। So infrastructure wise Indian Punjab में अर्बनाइज्ड एरिया करीब 37.49% है, बट Pakistani Punjab में यह है अराउंड 36.71%। सो यहां पर Indian Punjab 1% ज्यादा अर्बनाइज्ड है, मतलब यहां पर थोड़े बेटर अर्बन फैसिलिटीज अवेलेबल है। फैक्टर नंबर 3 है ट्रांसपोर्टेशन। India से हल्का कम अर्बनाइज्ड होने के बावजूद Pakistani Punjab में आज की तारीख में मेट्रो ट्रेन्स और बस सर्विसेज अवेलेबल है, जो अनफॉर्चुनेटली अभी तक Indian Punjab में शुरू नहीं हुई है। यहां पर अभी तक सिर्फ लोकल ट्रांसपोर्ट ही अवेलेबल है। So this point definitely goes to Pakistani Punjab. Factor number 4, crime rate. According to Pakistani Punjab police, December 2021 में वहां crime rate 44% डिक्रीज हुआ और ओवरऑल सिर्फ 44,000 केसेस रजिस्टर हुए। और वहीं 2013 की एक रिपोर्ट ने बताया Pakistani Punjab के 29 लाख population ड्रग कंजम्पशन में इन्वॉल्व है। On the other hand, Indian Punjab में क्राइम रेट्स 13% इंक्रीज हुआ है, जिससे ओवरऑल रजिस्टर्ड केसेस का काउंट 82,000 क्रॉस कर चुका है। बट Indian Punjab में drug consuming population only adds up to 8.6 lakh and recently इस काउंट में भी 40% का डिक्रीज भी हुआ है। सो क्राइम के रेट में Pakistani Punjab wins, whereas low drug consumption की रेस में India wins. But overall इन सभी पॉइंट्स के विनर्स को जोड़कर Pakistan got 2 wins and India also got 2 wins. मतलब लाइफस्टाइल वाले राउंड में we have a draw. Now it's time for the second round, which is economy. अब इस राउंड में विनर टाइटल पाने के लिए दोनों पंजाब्स को दिखाना होगा कि कौन कितना अमीर है। So let's discuss about the overall GDP contribution of both the states. So Pakistani Punjab contributes 60% to its GDP and Indian Punjab only contributes 2.683% to its GDP. मतलब Pakistani Punjab का कंट्रीब्यूशन ज्यादा है और इसीलिए Pakistani Punjab विंस। पर of course Pakistani Punjab GDP contribution के साथ लैंड एरिया में भी India से काफी ज्यादा बड़ा है, राइट? एंड मोस्टली दोनों भी Punjab की economy एग्रीकल्चर पर ही टिकी हुई है। सो चलो थोड़ा उसके बारे में भी जान लेते हैं। Pakistani Punjab का Pakistan के एग्रीकल्चर में कंट्रीब्यूशन 19% है और इनके मेजर क्रॉप्स की अगर बात करें तो है वीट एंड कॉटन। लेकिन Indian Punjab के उससे 3 गुना स्मॉलर साइज के बाद भी इसका एग्रीकल्चरल कंट्रीब्यूशन 27.26% है, जिसमें मेजर कंट्रीब्यूटर्स है wheat and rice.
सो ये भी एक इंटरेस्टिंग पॉइंट है जिसमें हम कह सकते हैं kind of India wins, but इससे हमें उनकी economy के बारे में ज्यादा कुछ नहीं पता चल रहा है, तो यहां पर बेनिफिट ऑफ डाउट Pakistan को दे दिया जाएगा। बट अगला पॉइंट जो economy को और बेहतर डिस्क्राइब करता है वो है GDP per capita income, जहां पर Indian Punjab का GDP per capita $2622 state किया गया है, जबकि Pakistani Punjab का GDP per capita $1572 है। यानी कि GDP per capita अगर आपको नहीं पता तो इसका मतलब होता है कि ऑन एन एवरेज उस जगह का एक रहवासी कितना कमा रहा है। So even though Pakistani Punjab की GDP हाई है as compare to Indian Punjab, but don't forget वहां का population भी हाई है, तो GDP per capita काफी कम हो जाता है। यानी कि on an average Indian Punjab के लोग Pakistani Punjab से ऑलमोस्ट 75 से 80% ज्यादा कमा रहे हैं, which is a great indicator of a growing economy. So यहां पर क्लियरली ये पॉइंट जाएगा Indian Punjab को। सो इस पॉइंट में भी कुछ कंक्लूसिवली नहीं कहा जा सकता, दोनों स्टेट्स के कुछ पॉइंट्स हैं जो उन्हें एक दूसरे से बेहतर बनाते हैं। But let's move on to the other point. Maybe इस पॉइंट में India या Pakistan एक दूसरे को ओवरटेक कर ले, क्योंकि तीसरी चीज जो किसी भी स्टेट के लिए सबसे जरूरी होती है वो है उस स्टेट की political stability, and that's exactly our round number 3। अब देखो, सिंपल सी बात है, आज आप जहां पर रहते हो अगर वहां की government हर दूसरे दिन बदलती रहती है तो वो देश के लिए क्या खुद अपने लिए कुछ नहीं कर पाएगी। So according to reports and data, Pakistani Punjab अब तक 3 times under the governor rule plus 2 times under martial law आ चुकी है, which basically means that it's an unstable government. But Indian Punjab on the other hand अभी तक इंडियन नेशनल कांग्रेस के हाथ में ही है, जो अब तक ही वहां की लॉन्गेस्ट रूलिंग पार्टी रही है। So now obviously that equals to a stable government. पर स्टेबल और अनस्टेबल government का रीजन, वेल, Pakistan की अनस्टेबल government का रीजन है टेररिस्ट मूवमेंट्स, because वहां दर्जनों टेररिस्ट ग्रुप्स है जैसे अलकायदा, Khalistan जिंदाबाद फोर्स, फलाह इंसानियत फाउंडेशन, बब्बर खालसा इंटरनेशनल एटसेट्रा। ये सारे ग्रुप्स एंड वहीं India में सिर्फ एक Khalistan मूवमेंट हुआ था जिसे government ने भी फॉरेन कंट्रोल कर लिया। और India की पॉलिटिकल स्टेबिलिटी का रीजन और स्टेबिलिटी दोनों ही देखकर आप खुद समझ गए होंगे, ये पॉइंट क्लियरली Indian Punjab को जाना चाहिए। So here we have Indian Punjab taking a lead. अब तक 3 राउंड्स हो चुके हैं। फर्स्ट राउंड था लाइफस्टाइल, जिसमें हमें कोई विजेता नहीं मिला। सेकंड था economy, जिसमें भी कोई क्लियर विजेता नहीं मिला। और थर्ड राउंड था पॉलिटिकल स्टेबिलिटी का, जिसमें Indian Punjab जीता। Now fourth round is freedom, जो बहुत इंपॉर्टेंट है एक जगह पर रहने के लिए, है ना। फ्रीडम को हम 2 कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं। First, freedom of religion. 1947 में Pakistan और India का बंटवारा हो चुका था और तब Pakistan में 20 लाख सिख रहा करते थे, जिनका काउंट आज सिर्फ और सिर्फ 50,000 हो गया है। इसीलिए 2020 में US secretary of state Mike Pompeo के अकॉर्डिंग अपने ही देश में रिलीजन वायलेशन की वजह से कंट्रीज ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न की लिस्ट में Pakistan को डाला गया। And not only this, in the same year Amnesty International world wide human rights organisation ने खुद Pakistan से अपने देश में बसे माइनॉरिटी रिलीजन के रिलीजियस बिलीफ्स को प्रोटेक्ट कराने की बात की, because Islamabad में बन रहे hindu टेम्पल के अगेंस्ट जैसे ही पब्लिक ने ऑपोजिशन दिखाया, government ने खुद ही इस प्रोजेक्ट को बंद कर दिया। पर एक तरफ Pakistan को उनकी ही माइनॉरिटी population के राइट्स एंड बिलीफ्स को प्रोटेक्ट करने की याद दिलाई जा रही है, दूसरे तरफ है Indian Punjab, जिसने अपने 20 मिलियन सिख population के लिए 5 मेजर रिलीजियस गुरुद्वारास के साथ 100 हिस्टोरिकल और कल्चरल गुरुद्वारास को भी प्रोटेक्ट किया है। सेकंड फ्रीडम होता है फ्रीडम ऑफ लैंग्वेज। India के Punjab में 2.8 करोड़ Panjabi स्पीकिंग population है और Pakistan में करीबन 20 करोड़। बट मजे की बात तो यह है कि इसके बावजूद Panjabi हमारी ऑफिशियल लैंग्वेज है और उनकी नहीं। पर यह सिर्फ यहीं पर खत्म नहीं होता है, इनके लेजिस्लेटिव असेंबली में भी Panjabi को ऑफिशियल स्टेटस नहीं दिया गया है, जबकि हमारे यहां भारत में दिया है। Pakistan में ऑफिशियल लैंग्वेज सिर्फ और सिर्फ Urdu है और Panjabi को काइंड ऑफ लेस इंटेलेक्चुअल माना जाता है, which is a pretty common sentiment over there. So this shows the level of freedom of language there. In fact, इससे बेटर तो फ्रीडम ऑफ लैंग्वेज का एग्जाम्पल कनाडा ने सेट किया है, जहां से 1.4% population Panjabi है, पर फिर भी उनके पार्लियामेंट ने हमारी ही तरह Panjabi को एक ऑफिशियल लैंग्वेज का स्टेटस दिया है। मतलब यहां पर कंपैरिजन Punjab का हो रहा है और जिस स्टेट ने Panjabi को ही एक ऑफिशियल लैंग्वेज का रिकग्निशन नहीं दिया है। सो ये पॉइंट क्लियरली Indian Punjab के खाते में जाना चाहिए, क्योंकि not only freedom of language but religious freedom के मामले में भी Indian Punjab जीतता है, which clearly means that Indian Punjab is the ultimate winner today. अब फ्रेंड्स, दोनों ही Punjab अपने स्टेट्स के डेवलपमेंट में लगे हुए हैं और दोनों की economy काफी तेजी से ग्रो हो रही है। सो we never know आगे भविष्य में कौन सा Punjab किसको ओवरटेक कर ले। आपकी क्या राय है इसमें? लैंड population और रिसोर्सेज वाइज Pakistani Punjab हमसे बहुत ज्यादा आगे है, लेकिन Pakistan में इनका सही इस्तेमाल ना होने की वजह से because of political instability and terrorist groups Pakistan इनका पूरा फायदा नहीं उठा पा रहा है। और शायद इसी कंपैरिजन के बलबूते पर Punjab के एक्स सीएम Prakash Badal जी ने कहा था, अगर इंडो Pakistan के रिलेशंस बेहतर होते तो इसका सबसे ज्यादा फायदा हमारे Punjab को होता, जिसे ट्रेड बूस्ट के साथ कई सारे फील्ड्स में बूस्ट देखने को मिलता। एनीवे, उम्मीद है इस वीडियो से कुछ आपको नया सीखने मिला। लाइक जरूर ठोकना और ये दो वीडियोस बिल्कुल चेकआउट करना जो आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियोस है, आपका नॉलेज बढ़ाएंगे। And subscribe for more. See you in another one. जय हिंद।